हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक टो माई चैनल आज के इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक दम यूनिक डिजाइन का पेंटागोन सेफ में यह वाले डिजाइन यह बहुत ही प्यारे डिजाइन है तो चलिए इसे शुरू करते हैं बनाना इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पर फोर प्लाइ का उन लिया है मैंने उन यह दो कलर का लिया है आप अपनी पसंद का कोई भी कलर ले सकते हो फ्रेंट्स और इसको बनाने के लिए हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं तो चलिए शुरू करते हैं बनाना इस तरीके से उंगलियों में लपेटेंगे और एक हम मै मैजिक नौट तयार किया अब यहाँ पे हम थ्री का चैन करेंगे वन टू थ्री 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 चैन किया थ्री चैन हमारा पहला डबल क्रोसिया हो जाएगा फिर एक चैन इसमें और करेंगे तो यहाँ पे टोटल हमारा यह फोर चैन हो जाएगा अब यहाँ पे क्या करना है ह थ्री डेबल क्रोसिया बनानी है इस रिंग के ऊपर one two three थ्री डेबल क्रोसिया बनाने के बाद one chain करेंगे one chain करने की बाद फिर से हम इस रिंग के अंदर three double क्रोसिया करेंगे one two and three फिर वन चैन करेंगे, फिर थ्री डवल क्रोसिया बनाएंगे, फिर वन चैन करेंगे, तो यहाँ पर हमें क्या करना है फ्रेंट्स, इस रिंग के अंदर हमें थ्री डवल क्रोसिया बनानी है, फिर वन चैन करना है, फिर थ्री डवल क्रोसिया, फिर वन चैन, और इस तरीके से बनाते हुए इस रिंग के अंदर हम टोटल 15 डबल क्रोशिया बनाएंगे तो देखे फ्रेंड्स यहां पर हमने यह टोटल 15 डबल क्रोशिया बना लिया है 15 डबल क्रोशिया बनाया तो देखे फ्रेंड्स यहां पर वन चैन करने की बाद हमने यहां पर टो डबल क्रोशिया किया है और अब क्या करेंगे यह जो मैजिक नॉट का यह एक्ष्ट्रा धागा है इसे पकड़ के आप अच्छे से इसे खींच लीजिए अब यह हमारा 1st round इस तरीके से complete हो जाएगा अब यहां पर क्या करेंगे हम यह जो starting में थ्री का चैन किया था यह हमारा पहला डबल क्रोशिया था तो तीसरे चैन के ऊपर यहां पर हमें इस तरीके से slip stitch लगा लेना है तो दिखे फ्रेंड्स यहां पर यह थ्री डबल क्रो पेश्टिच लगाते हैं यहां पे हम फोर का चैन करेंगे one two three four फोर चैन करने के बाद इसी चैन के उपर one double क्रोसिया बनाएंगे वन डबल क्रोसिया बनाने के बाद क्या करेंगे अब ये जो हमने थ्री डबल क्रोसिया बनाई हुई है वन टू थ्री इसको हमें फ्रॉंट पोश्ट करना है इस तरीके से हम फ्रॉंट पोश्ट करेंगे फ्रांट पोस्ट डबल क्रोसिया हमें इस तरीके से बनाना होता है यह देखिए सेम डबल क्रोसिया के जैसे हमें बनाना होता है इस तरीके से हम डबल क्रोसिया उठाते हैं और यह हमारा फ्रांट पोस्ट हो गया तो हमें 3 double crochet front post बनानी है, यह हो गया, अब क्या करेंगे, यह जो हमने 1 chain करा है, 1 chain के बीच में 2 double crochet करनी है, 1 chain लेकर, 1 double crochet, 1 chain and 1 double crochet, यहाँ पे हमारा 2 double crochet हो गया, फिर हमें same pattern apply करना है, यह जो 3 double crochet है, तो 3 double crochet को हमें front post करना है, इस तरीके से, देखे, 1, 2 and 3, तो 3 front post बनाया हमने, यह जो हमने यहाँ पे 1 chain किया है, इसके उपर हमें 2 double crochet करना है, 1 chain लेकर, और बाकी बचे यह जो 3 double crochet है, इन्हें हमें front post बुल लेना है, तो देखे, हमें इस तरीके से, यह 3 front post बुलना है, फिर जहाँ पे हमने chain लिया है, वहाँ पे 2 double crochet, 1 chain करके बनाना है, फिर 3 front post बुलना है, और same pattern apply करते हुए, इस round को complete कर लेंगे, देखे, यह हमने ब front post किया, और जो हमने यहाँ पे यह chain लिया था, 3 का, इस पे एक front post करेंगे, तो यह हमारा 3 front post यहाँ पे हो जाएगा, अब यहाँ पे क्या करेंगे, जो हमने 4 chain लिया था, तो 1, 2, 3, तीसरे number chain के उपर हम slip stitch लगा लेंगे, और धागे को हम यहीं पे cut कर लेंगे, तो friends, यह हमारा beach का pattern तयार है, अब हम यहाँ से दूसरा color का उन लगा रहे हैं, आप चाहें, तो यह design single color में भी बुन सकते हैं, अब हमें क्या करना है, जहाँ पे हम two double crochet कर रहे थे chain के उपर, और उसके बीच में जो one chain ले रहे थे, इसी chain के उपर हमें इस उन को जोड़ ले लेना है, तो pool को हम यही पे जोड़ लेंगे, इस तरीके से, इसी chain के उपर हमें इसे जोड़ना है, यह हमने जोड़ा, जोड़ने के बाद यहाँ फे four का chain करना है, one, two, three, four, four chain किया, four chain करने के बाद क्या करेंगे, इसी chain के उपर हमें one double crochet कर लेना है, one double crochet किया, तो one double crochet बना हुई है यह वाला इसे हमें बैक पोश्ट करना है तो इस तरीके से हमें बैक पोश्ट इसे कर लेना है बैक पोश्ट डबल क्रोसिया करेंगे यहां पर हम तो वन बैक पोश्ट डबल क्रोसिया यहां पर हो जाएगा अब क्या करेंगे यह जो हमने थ्री फ्रॉंट पोश्ट क यहां पर हम two front post करेंगे, फिर next वाले के उपर one front post, फिर third वाले के उपर two front post, पन और ये two. तो यहां पर जो हमने three front post किया था, इसके उपर हमारा ये total five front post बुन जाएगा, अब क्या करना है, फिर जो हमने ये double cross या बनाई है, chain के उपर दो, इसे हमें back post करना है, तो पहले one back post करेंगे, फिर क्या करेंगे, ये जो हमने chain लिया हुआ है, इस chain के उपर one double cross या करेंगे, फिर one chain लेंगे, फिर one double cross या इसी chain के उपर बनाएंगे, और ये जो double cross या हमने chain के उपर बनाई हुई है, ये वाला, इसे हमें back post करना है, इसे हमें back post इस तरीके से बुन लेना है, तो friends हमें क्या करना है, ये जो हम दो double cross या बना रहे हैं, ये और ये, इसे हमें हर round में back post करना है, इन double cross या को, और जो front post हम कर रहे हैं, इसे हमें front post करके ही बुनना है, तो देखिए, ये हो गया, अब फिर क्या करेंगे, यहाँ पे जो हमने ये, three front post किया हुआ है, इस पे हमें first वाले पे two front post बनाना है, second वाले पे one front post, और third वाले पे two front post, तो इस तरीके से इस पे five front post हो जाएगा, देखिए इस तरीके से, one, फिर ये, two, three, center वाले पे, ये जो center में है, इस पे one front post करना है, और ये four हो गया, five, तो यहाँ पे हमारा ये five front post हो गया, तो यहाँ पे हम ये five pattern तयार करेंगे, इसमें, जो फूल का पेटल होता है, तो ये इसमें five pattern बनके तयार होगा, यानि कि five पॉंखोडी, अब ये देखिए, five front post बनाने के बाद, ये देखिए, five front post बनाया हमने, अब क्या करना है, ये जो हमने two double cross या पनाई हुई है, चैन के उपर, इसे हमें back post करना है, back post करने की बाद, फिर इस chain के उपर one double cross या करना है, one chain करेंगे, फिर one double cross या, इसी chain के उपर बना लेंगे, फिर ये जो double cross या है, इसे हम back post कर लेंगे, और same pattern apply करेंगे, ये जो front post हमने बनाया हुआ है, तो front post के उपर हमें five front post करना है, तो सारे pattern के उपर हमें इस तरीके से five five front post करना है, और बीच में हमें two two back post करना है, two two double cross या one chain लेके बनाना है, same pattern apply करते हुए इस round को complete कर लेंगे, second round हमारा complete हो गया, हमने हर pattern के उपर five five front post कर लिया है, अब यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर हम ये जो हमारा double cross या है, chain के उपर का, इसे हम back post करेंगे, इस तरीके से, back post double cross हो गया, अब यहाँ पर जो हमने four का chain किया था, तो one two three, तीसरे chain के उपर हम इसे slip stitch लगा लेंगे, slip stitch लगाने के बाद ये round हमारा complete हो जाएगा, अब यहाँ पर क्या करना है, जो हमने chain लिया हुआ है, यहाँ पर one chain, इस chain के उपर हमें slip stitch लगा के आ जाना है, अब यहाँ पर हम फिर से four का chain करेंगे, हर round में हम four का chain से start करेंगे, four का chain करने के बाद इसी chain के उपर हम one double cross करेंगे, फिर one double cross करने के बाद ये देखिए, यहाँ पर हमारा ये front post वाला हम front post करके बुनेंगे, और जो back post वाला है यहां जो हम chain के उपर double crochet बनाते जा रहे हैं और इधर जो हमारा बढ़ते जा रहा है तो इसे हम back post करके ही बुनेंगे अब देखिए दो double crochet बनाया हमने और यहां पे जो हमारा एक back post है और यहां पे एक यह जो double crochet chain के उपर है इसे भी दोनों को हमें back post ही करके बुलना है इस तरीके से one back post किया ये two back post तो हमने two back post कर लिया अब यहाँ पर क्या करेंगे जो हमने ये front post किया है five तो first वाला जो front post है इसे उठाएंगे और इस पर हम two front post करेंगे one फिर इसी फ्रांट पोस्ट के उपर एक और फ्रांट पोस्ट करेंगे यह टू टू फ्रांट पोस्ट करने के बाद अब यह जो आगे का फ्रांट पोस्ट है इसके उपर वन फ्रांट पोस्ट फिर नेक्स्ट फिर नेक्स्ट के उपर वन फ्रांट पोस्ट फिर next के उपर one front post और यह जो last वाला front post है इसके उपर हमें two front post करना है देखिए इस तरीके से तो देखिए यहाँ पे total हमारा यह seven front post बन के तयार होगा second round में यह जो two double cross यह बच रहे हैं यह chain के पहले इसे हमें back post करना है one और यह two यह हर round में हमारा एक-एक double cross यह increase होता जाएगा और उसे हमें back post बुनना है अब देखिए यह जो chain है chain के उपर हमें one double cross यह करना है फिर यहाँ one chain लेना है फिर one double cross यह करना है इस तरीके से फिर यह जो two double cross यह है इसे हमें back post बुनना है अब यहाँ पे यह जो five front post है तो पहले वाले के उपर two front post करेंगे और लास्ट वाले के उपर two front post बीच वाले के उपर हम single single front post करेंगे और यहाँ हम ऐसे same pattern apply करेंगे तो देखिए हमें इस तरीके से बुनते हुए इस round को complete कर लेना है तो देखिए friends यह round हमने complete कर लिया अब यहाँ पे क्या करेंगे हम तो यहाँ पे जो हमने back post किया हुआ है इसके उपर हम back post कर लेंगे इस तरीके से यह हमारा back post double cross यह हो गया अब यहाँ पे क्या करना है यह वाला जो एक back post किया हमने फिर यह वाला जो double cross यह है इसे भी हम back post कर लेंगे तो यहाँ पे two back post हो जाएगा अब यहाँ पे क्या करेंगे जो हमने यहाँ पे four का chain लिया हुआ था one, two, three तो third वाले chain के उपर हमें slip stitch लगा लेना है अब यह जो one chain है इसके उपर हम slip stitch लगाते हुए आ जाएंगे अब यहाँ पे हम फिर से four का chain करेंगे one, two, three, four four chain करेंगे हर round हम four chain से ही start करेंगे फिर इसी chain के उपर हम one double crochet करेंगे यह हो गया अब यहाँ पे क्या करेंगे यह देखिए यहाँ पे जो three double crochet यह बच रहा है इसे हम back post करेंगे हर round में हमारा एक side में one double crochet increase होता जाएगा उसे हम back post करते जाएंगे देखिए two back post और यह three back post हमने यहाँ पे three back post किया three back post करने के बाद यह जो हमने seven front post किया है यह देखिए seven front post इसे हमें first वाले front post के उपर two front post करेंगे one, two, two front post किया और फिर यह बीच में जो बचे है five front post इसके उपर हम five front post करेंगे one, one front post करना है हमे one, फिर next वाले के उपर one, फिर next के उपर one front post, फिर next के उपर one front post यह लास्ट का जो front post है इसके उपर हम two front post करेंगे one, two देखिए तो यहाँ पर एक pattern के उपर हमारा nine front post आएगा देखिए nine front post आएगा यहाँ पर one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine nine front post हुआ, अब यहाँ पर क्या करना है यह जो three double cross यह है इसे हमें back post करना है one, two और यह three, three back post किया हमने, three back post करने के बाद यह three, three back post करने के बाद, यह जो chain है, यह वाला chain, इस chain के उपर हमें two double cross करना है one chain लेकर, one chain लेंगे, फिर one double cross यह इसी chain के उपर बना लेंगे फिर इधर बागी बचे three double cross को हम back post करेंगे और यहाँ जो seven front post बनाया है हमने, seven front post के उपर हमें nine front post करना है first वाले front post के उपर हमें two front post और last वाले front post के उपर हमें two front post बीच में बचे five front post के उपर हमें five front post कर लेने है तो same pattern apply करते हुए friends, इस round को complete कर लेंगे दिखी friends, यह हमने round complete कर लिया, अब यहाँ पर क्या करेंगे, यह जो three double cross यह है, इसे हम back post कर लेंगे back post करने के बाद, यहाँ पर जो हमने four chain किया है, तो third वाले chain के उपर हम slip stitch लगा लेंगे, जो यह chain है, इसके उपर slip stitch लगाते हुए आ जाएंगे, four chain करेंगे, one, two, three, four, four chain करेंगे, same पंदे में one double cross यह करेंगे, यहाँ पर जो four double cross यह दिख रहे हैं, इसे हम back post करेंगे, यहाँ पर हमने four back post किया, तो दिखिए यहाँ पर यह हमारा इस तरीके से four back post हो गया, अब यहाँ पर क्या करेंगे, यह जो nine front post है, इसे हमें flower का petal बनाना है, तो यह हमारा इस तरीके से flower का petal बनेगा, यानि कि फूल के पंखुडी, तो इसे हमें दोनों side से एक एक घटाना है, तो अब क्या करेंगे यहाँ पर, यह जो हमने front post double cross यह किया है, तो यह हम two front post एक साथ उठाएंगे, इस तरीके से उठाया हमने, फिर दो फंदों को गिराएंगे, और दो फंदे हम क्रोसिय के उपर ही रखेंगे, फिर next वाला front post उठाएंगे, और इस तरीके से हम दो फंदे को गिराएंगे, अब यहाँ पर यह हमारा थ्री फंदा बचेगा, इसे हम एक साथ बंद कर लेंगे, अब यहाँ पर बागी बचे यह तीन front post हम one one करेंगे, इस तरीके से, तो यहाँ पर यह हमने three front post किया, one one, तो देखें, यह last का जो three front post बचा है, इसे हमें इस तरीके से बुनना है, यह one front post उठाएंगे, यहाँ पर two fund गिराएंगे, दो fund गिराएंगे, दो fund करोशिय के उपर रखेंगे, और जो हमने यह two front post एक ही साथ बनाए थे, इसे हम इस तरीके से उठाएंगे, यहाँ पर two fund गिराएंगे, और यहाँ पर बागी बचे three fund को हम एक साथ बंद कर लेंग यह हमारा इस तरीके से दोनों साइड से एक-एक फ्राउंट पोस्ट कम हो जाएगा अब यहाँ पर यह हमारा देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 फ्राउंट पोस्ट आएगा इस राउंड में यह बाकी बचे डबल क्रोसिया को हम बैक पोस्ट बुन लेंगे 1 4 बैक पोस्ट किया 4 बैक पोस्ट करने के बाद इस चैन के उपर हम 2 डबल क्रोसिया करेंगे 1 का चैन करते हुए 1 डबल क्रोसिया 1 चैन 1 डबल क्रोसिया सेम लूप अब यहाँ पर क्या करेंगे फिर से यहाँ पर हम 4 बैक पोस्ट करेंगे उसके बाद यहाँ पर हम देखिए यह जो हमने इकठा 2 फ्रॉंट पोस्ट किया है एक ही फंदे के उपर इसे हम इस तरीके से उठाएंगे 2 फंदा गिराएंगे 2 फंदे क्रोसिया के उपर रखेंगे नेक्स्ट वाले फ्रांट पोस्ट का इस तरीके से टू फंदा गिराएंगे टू फंदा ऐसे ही रखेंगे और यहाँ पे जो थ्री फंदे बचेंगे इसे हम एक साथ बंद कर लेंगे जैसे हमने ये वाला फूल का पंखुडी को घटाया वैसे ही हम बाकी बचे फूल की अब यहाँ पे क्या करेंगे हम थ्रड वाले चैन के उपर हम स्लिप स्टीच लगा लेंगे चैन के उपर आ जाएंगे ईक नेक्स्ट रोंड बनाना शुरू करेंगे फूर चैन करेंगे ऑन तू फ्री फॉर राड़ क्रों सिया खरेंगे संफंध में यहाँ पे हम 5 back post करेंगे यहाँ पे हमने 5 back post किया अब यहाँ पे क्या करना है यहाँ पे हमें इसे दोनों साइड से एक गहटाना है तो यहाँ पे जो हमने दोनों साइट से दो-दो front post एक साथ घटाया था, इसे हम इस तरीके से उठाएंगे, दो फंदे गिराएंगे, दो फंदे क्रोसिय के उपर रखेंगे, फिर next वाला front post उठाएंगे, फिर ये देखिए इस तरीके से करके इसे हम बोल लेंगे, तो इधर से हमारा एक घट गया, अब यहाँ पे एक बचा है बीच में ये जो front post, इसे हम इस तरीके से एक front post करेंगे, one front post, अब यहाँ पे जो ये थ्री front post बचे हैं, इसे हमें एक साथ बुनना है, ये देखिए, दो फंदे गिराएंगे, फिर इन दोनों को एक साथ उठाएंगे, या तिन फंदे करेंगे, तीनों फंदों को एक साथ बंद कर लेंगे, तो देखिए, इस राउंड में यहाँ पे हमारा five front post आ जाएगा, तो ये जो हमारा four back post है, इसे four back post बनाएंगे, और ये जो chain के उपर एक double crochet है, इसे भी हम back post कर लेंगे, तो यहाँ पे five back post हो जाएगा, फिर एक chain करें फिर इधर भी back post करेंगे, और same pattern फिर हम इसे apply करेंगे, और इसे complete करेंगे, और इसी तरीके से फूल की बागी बची भी पंखुडियों को हम भून के complete कर लेंगे, तो देखिए फ्रेंट्स ये round हमने बना के complete कर लिया, अब यहाँ पे जो हमने four का chain किया है, तो third वाले chain के पर हम slip stitch लगाएंगे, फिर next chain में आ जाएंगे, slip stitch लगाते हुए, four का chain करेंगे, one, two, three, four, four chain किया, four chain करने के बाद, same chain में हम one double crochet करेंगे, अब यहाँ पे हम, यहाँ पे जो जितने, यह देखिए, यहाँ पे five back post है और one double crochet, इन सब को हम back post करके बुन लेंगे, तो यहाँ पे यह हमने back post बुन लिया, back post बुनने की बाद यहाँ जो हमने five front post किया है, इसे हम इस तरीके से बुनेंगे, two front post एक साथ उठाएंगे, two fund गिराएंगे, two fund क्रोशिये पे रखेंगे, यहाँ पे जो center में one front post है, इसे हम उठाएंगे, one front post करेंगे, two fund गिराएंगे, एक फंदा क्रोशिये के उपर ही रखेंगे, फिर यहाँ पे यह last का two front post उठाएंगे, इस तरीके से, फिर two fund गिराएंगे, अब यहाँ पे हमारे पास four fund गिराएंगे, अब इन सब को हम एक साथ बंद कर लेंगे, तो देखे फ्रेंड्स, यह इस तरीके से हम flower का petal बना के complete कर लेंगे, अब यहाँ पे जो यह back post हमारे five बेचे हैं, और one double cross या, इसे हम back post बून लेंगे, तो यहाँ पे हमारे six back post आएंगे, six back post बनाने की बाद, यह जो chain है, chain के उपर हमें, यहाँ पे two double cross या करना है, जैसे हर round में हम बनाते आ रहे थे, one chain करेंगे, फिर one double cross या करेंगे, तो यहाँ पे हमने two double cross या, one chain लेकर बनाया, फिर यहाँ पे हम six back post करेंगे, और यह जो हमारा flower का पैटल है, इसे हम जैसे हम जैसे हम जैसे हम जैसे हम बंद किया, same pattern से हम इसे भी बंद करेंगे, और बाकी बच्चे पैटल को भी हम same pattern apply करते हुए बंद कर लेंगे, और इस प्रेंट्स यह round हमने बना के complete कर लिया, यह हमारा flower का पैटल बनके तयार हो गया, अब यहाँ पर क्या करेंगे, जो हमने four का chain किया था, तो third वाले chain के उपर हम slip stitch लगाएंगे, slip stitch लगाने के बाद यह chain के अंदर आ जाएंगे, slip stitch करेंगे, four का chain करेंगे, यहाँ पर, one, two, three four, four chain करने के बाद, इसी chain के अंदर one double crochet करेंगे, one double crochet करने के बाद, तो यहाँ पर जो one double crochet है, और यह जो six back post है, इसे हम back post भून लेंगे, तो देखे, friends, यहाँ पर यह जितने double crochet यहाँ बैक post थे, उसे हमने back post भून लिया, तो यहाँ पर क्या करेंगे, जो last वाला back post भचेगा, उसे हम दो फंदे इस तरीके से crochet पर ही रखेंगे, फिर यह जो हमने flower का पैटल बनाया है, तो यह हमारा flower का पैटल यहाँ पर complete हो गय तो इसके बगल का यह जो back post है, इस वाले pattern का यह वाला उठाएंगे, फिर टू फंदा गिराएंगे, अब यहाँ पर थ्री फंदे बचेंगे हमारे, तो इन तीनों फंदों को एक साथ बंद कर लेंगे, फिर यहाँ पर बाकी बचे back post के उपर हम back post करेंगे, अब यहाँ पर क्या करेंगे, यह जो हम one chain करते आ रहे थे, इस one chain के अंतर हम two double crochet करेंगे, one chain करके, one double crochet, one chain and one double crochet, सेम फंदे में, फिर यहाँ पर बाकी बचे back post को हम back post पूल लेंगे, और इस double crochet को भी हम back post करके पूल लेंगे, और यहाँ जैसे हमने आपको बताया, तो ये वाला जो पैटल है इसके बगल वाला दोनों बैक पोस्ट हम एक साथ बुनेंगे यहाँ पे हमें कुछ नहीं बुनना है और सेम पैटन अपलाई करते हुए फ्रेंट्स इस राउंड को हम कम्प्लीट कर लेंगे तो देखिए यह हमारा बहुत ही प्यारा सा पैंटागोन सेफ में यह फ्लावर वाला डिजाइन बनके तयार है बहुत ही सुन्दर लग रहा है और बनाना बहुत ही इजी है तो आप जरूर ट्राई करें तो फ्रेंट्स इसी तरीके से हमने बहुत सारे पैटन तयार कर लेने हैं और इसे हम आपस में जोड़के इससे बहुत सारी चीजे बना सकते हैं जैसे table mat, cardigan, solve वेगर हम इससे बना सकते हैं और यही पैटर्न हमने दूसरे color में भी बनाया है यह देखिए बहुत ही खुबसूरत लग रहा है तो इसी तरीके से हमने यह दोनों पैटर्न तयार किये हैं बहुत ही खुबसूरत लग रहा हैं तो friends आप इस तरीके से बना के इससे बहुत सारी चीजे बना सकते हैं तो आप जरूर ट्राइ किजिएगा तो friends डिजाइन पसंद है तो वीडियो को लाइक सेर किजिएगा चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब किजिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही एक नए डिजाइन के साथ तब तक के लिए बाबाय है बनाइस टे